धर्मेंद्र और हेमा मालिनी ने दो मई 1980 को शादी रचाई थी हाला कि एक्टर पहले से ही शादी शुदा भी थे इसलिए रिती रिवाजों से शादी नहीं हुई पहली पत्नी प्रकाश कोर की बावजूद धर्मेंद्र ने दूसरी शादी की थी इसके बाद इन्हें दो बेटियां हुई ईशा और अहानदेवर एक्टरिस ने हाला कि पुराने इंटर्व्यू में बताया था उन्होंने कभी भी धर्मेंद्र को प्रभावत करने के लिए खाना नहीं बनाया हेमम आलिनी ने बताया कि धर्म जी को खुश करने के लिए मुझे कभी खाना नहीं बनाना पड़ा हम दोनों काम में व्यस्त रहते थे हिमा मालिनी ने इसी दौरान ये भी बताया कि उन्होंने बेटियों के स्कूल जाने के बाद खाना बनाना सीखना शुरू किया था एक्टरस ने बताया था कि इशा अपने क्लास मेर्स के कारण दुखी होकर घर लोटती थी जो अपनी मा के बनाए गए खाने पर दिखावा करते रहते थे उस वक्त इशा के पास दिखाने के लिए कुछ भी नहीं होता था लेकिन बेटियों को काफी प्राउट हो इसलिए उन्होंने खाना बनाना भी सीख लिया यानि जाहर तोर पर हेमा मालिनी ने अपनी दोनों बेटियों के लिए खाना बनाना सीखा हेमा मालिनी ने बताया कि उस वक्त वो अपनी मां से इस बात से नरास थी कि उन्होंने उन्हें खाना बनाना नहीं सिखाया हेमा ने बताया कि मुझे बुरा लगा और मैंने अपनी मा को फोन किया और उनसे कहा कि आपने मुझे खाना बनाना नहीं सिखाया इसलिए मुझे ये सब जिल्ला पढ़ रहा है हेमम आलिनी ने बताए कि जब धरमेंद्र घर पर आते थे तो वो साउथ इंडियन यानी इडली सांबर और डोसा जैसे ट्रेडिशनल फूड खाना पसंद करते थे